यॉरोपीय देश मॉल्दोवा में जारी यॉरोपीय देशों की बैच्छा की दुरान यॉक्रेण के राश्चुपती जेलिंस्की नेटो पर ही भड़क गए कि वो यॉक्रेण को इस संग्ठन का सदस्ते बनाएगा या फिर नहीं ताकि यॉक्रेण जंग में रूस से लड़ने के लिए अपनी आगे की तयारी उससे हिसाब से कर सके यॉरोपिय देश मौल्दोवा में मौझूद यॉरोप के 40 देशों के राश्च्ट्रिय ध्यक्षों के सामने जेलिंस्की नेटो से यॉक्रेण की सदस्ता पर जल्द फैसला लेने की अपील की इसके अलावा उन्होंने ये आरोप भी लगाया कि EU यानि के यॉरोपियन यूनियन ने भी उन्हें अब तक संग्ठन में शामिल करने पर कोई पैसा नहीं लिया जबकि यॉक्रेण ने जंग की शुरुआत में ही EU में शामिल होने की अर्जी दे दी थी कि हवाई हमलों का डर सता रहा है क्योंकि दो दिन पहले मॉस्को पर सबसे बड़ा ड्रोन अटैक हुआ था जिसने रूस में खलबली मचा दी यही नहीं यूक्रेण ने रूस के बलगरत में भी भारी गोला बारी की कई लोग घायल हो गए जिसके बाद चेचन ग्रूप को भी बॉर्डर के इलाकों से बच्चों को सुरक्षित निकालने की जिम्मेदारी सौंपी गई रूस के मीडिया ने दावा किया कि पूरवी उक्रेण पर कबजे के लिए पुतिन की सेना ने नई रणनीती तयार किये जिसके तहएद रूस ने यूक्रेन की सेना पर कहड़ाने के लिए पूर्वी यूक्रेन के कई इलाकों में बारूदी सुरंगों का जाल बिछा दिया ताकि जंग के मैदान में जलिंस्की की फौच को चारों खाने चित किया जा सके बश्चिमी मीडिया का दावा है कि पिछले कई महीनों से रूस की सेना पूर्वी यूक्रेन के दौनबास इलाके पर कबजे के लिए जंग लड़ रही है लेकिन यूक्रेन के जोरदार पलटवार की वज़े से रूसी सेना की हालत महां खसता है ऐसे में अब रूस के मीडिया ने ये दावा किया है कि पुतिन की सेना ने डौनबास पर कबजे के लिए नई रणनीती तयार किये जिसके तहएद रूसी सेनिकों ने पूरवी यूक्रेन के कई इलाकों में बारूदी सुरंगे बिछा दी है और इस वक्त एक ब्रेकिंग निउस रूस से जो मिल रही है वो आपको बता दे रूस के कर्स इलाके में यूक्रेन ने जोरदा ड्रोन अटैक दिया है रूस का दावा ये है कि उसने यूक्रेन के ड्रोन हमले को नकाम कर दिया है रूस के मताबिक उसने इस दोरान यूकरेन की तरफ से भेजे गए, कई ड्रोन तबाह भी कर दिये बताया ये भी जा रहा है कि ये हमला रात के वक्त हुआ रूस का आरोप है कि यूकरेन ने उसके इलाके में तबाही मचाने के लिए एक साथ कई ड्रोन भेजे थे जिन्हें उसने आस्मान में ही बरबात कर दिया विज रूस ने पश्चिमी देशों पर यूकरेन में नसन्हार करवाने का आरोप लगाया पश्चिमी देशों पर ये बड़ा आरोप रूस के विदेश मंतरी ने लगाया जिन्होंने क्राइमिया और रूस के कबजे वाले युक्रेन के इलाकों पर हो रहे हमलों का जिक्र किया और पश्चिमी देशों पर बरस पड़े एक दिन पहले ही युक्रेन के लुहांस्क में बड़ा हमला हुआ था यही नहीं रूस के कब्देवाले युक्रेन के जापुरिजिया, खैरसौन और डॉनेस्ट पर भी लगातार हमले हो रहे हैं रूस के विदेश मंतरी ने इनी हमलों का जिक्र करते हुए पश्चमी देशों पर निशाना साथा अबरकी निशाना साथ?